नमस्कार, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर पूजा गौतम आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने Suman shri Education पर। आज हम राजस्थान के लोक देवताओं के बारे में पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने तेजाजी और पाबूजी के बारे में पूरे विस्तार से और सरल Trick का प्रयोग करते हुए पढ़ा था। आज भी हम पूरे विस्तार से पढ़ेंगे और इनके बारे में बहुत ही सरल Trick से आपको याद करवाएंगे। आज बात कर रहे हैं हम गोगाजी के बारे में। गोगाजी पंचपीरों में से एक हैं। देखिए, राजस्थान के लोक देवता एक ऐसा Topic है जो आपके लगभग सभी एग्जाम्स में आता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा important है। तो इसे आप ध्यान से देखें, पूरे, पूरा Video को देखें और अच्छे से इसे पढ़ें। और अगर आप नोट्स तैयार कर रहे हैं तो रजिस्टर मैंने साफ-साफ तरीके से लिखिए, ताकि आपको जब भी ज़रूरत पड़े, जब भी आपको एग्ज़ाम दें, उसमें आपके हमेशा काम आए। तो गोगाजी हमारे पंच पीरों में से एक हैं। जैसा कि हमने पिछले Video में आपको एक Trick से याद करवाया था कि पांच पीरों से पहरा मांगो, जिसमें हमारे पाबूजी, हडबूजी, गोगाजी, मेहाजी और रामदेवजी थे। तो आज उन्हीं पंच पीरों में से एक गोगाजी के बारे में पढ़ रहे हैं। गोगाजी का जन्म ददरेवा चूरू में हुआ। इनके पिता जेवर, माता बाछल और पत्नी केमलदे। देखिए, इनसे संबंधित भी प्रश्न पूछे जाते हैं, माता पिता पत्नी से संबंधित भी, इसीलिए मैंने एक क्रम में इनको जमा दिया है शुरू में ही, ताकि आपको ऐसे कैसे याद रहें। तो पिता इनके जेवर, माता बाछल और पत्नी केमलदे। इनका मेला, मेले से संबंधित दो तरह के प्रश्न बनते हैं, कब भरा जाता है और कहाँ भरा जाता है। तो इनका जो मेला भरा जाता है वो भरा जाता है भाद्रपद कृष्ण नवमी को, जिसे हम गोगा नवमी भी कहते हैं, और ये भरा जाता है गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में। देखिए, जब हमने तेजाजी पढ़े थे तो उनका जो मेला भरता है वो भरता है भाद्रपद शुक्ल दशमी को, जिसे हम तेजा दशमी कहते हैं। तो उनका भरता है भाद भादवे के महीने में ही भरता है, लेकिन शुक्ल दशमी को, और इनका भरता है भाद्रपद में ही भरता है, लेकिन कृष्ण नवमी को। गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में भरता है। गोगा जी महमूद गजनवी के साथ युद्ध करते हुए, ऐसा कहा जाता है कि उनका जो युद्ध महमूद गजनवी के साथ हुआ और ज, जब वो युद्ध लड़ रहे थे तो उस युद्ध में उनका शीश कट गया था। तो जिस जगह ये शीश कट के गिरा वो स्थान शीश मेड़ी कहलाया, और ये जो शीश गिरा वो गिरा था ददरेवा, जो चूरू में आता है। और जहाँ धड़ गिरा वो स्थान गोगा मेड़ी में, जहाँ इनका धड़ गिरा वो गिरा था गोगा मेड़ी में, जो गोगा मेड़ी, धनमेड़ी, धुरमेड़ी कहलाता है, जो हनुमानगढ़ में है, नोहर हनुमानगढ़ के अंतर्गत आता है। तो शीश तो गिरा था ददरेवा में और जो इनका धड़ गिरा वो गिरा गोगा मेड़ी में। तो आप इसे इस तरीके से याद रख सकते हैं। वैसे तो आपको याद होगा, लेकिन आप इसे याद कर सकते हैं अगर आप पहली बार एग्जाम्स दे रहे हैं, नए विद्यार्थी हैं तो। तो शीश दर्द से चूर, तो शीश तो दर्द यानी ददरेवा में, जिसे हम शीर्ष मेड़ी कहते हैं, और धड़ गो हो गया यानी जो धड़ गिरा वो गो से गोगा मेड़ी में गिरा। तो इससे भी आपको ये याद रहेगा। गोगा जी गोरक्षक देवता के रूप में जाने जाते हैं। देखिए, एक प्रश्न पूछा जाता है कि ऐसे कौन-कौन से लोक देवता हैं जो गोरक्षक देवता के रूप में जाने जाते हैं। तो जैसे जैसे आप पढ़ते जा रहे हैं आपके रजिस्टर में लिखते हुए चलिए कि गोरक्षक देवता के रूप में कौन जाने जाते हैं। जैसे कि हमने पहले Video में आपने देखा होगा दोनों लोक देवताओं में से कौन से थे। इसी तरीके से आप लिखते हुए चलिए ताकि आपको याद रहे। वंश भास्कर के अनुसार और लोकगीतों के अनुसार गायों की रक्षा के लिए ये वीरगति को प्राप्त हुए। जो गोगा जी हैं गायों की रक्षा के लिए वीरगति को प्राप्त हुए। महमूद गजनवी ने इन्हें जाहिर पीर कहा। जब इनके साथ युद्ध किया महमूद गजनवी ने गोगा जी के साथ, तो इनकी वीरता को देखते हुए ऐसा कहा जाता है कि इनकी वीरता को देखते हुए महमूद गजनवी ने गोगा जी को जाहिर पीर कहा, यानी साक्षात देवता के समान। सूरमल मिश्रण के अनुसार जो जाहिर पीर कहकर पूछते हैं गोगा जी को, उनको सर्प का विष नहीं चढ़ता। सर्पदंश का भी इलाज किया जाता है। गोगा जी का रसावला, इसमें गोगा जी की वीरता का वर्णन किया है कवि मेह ने। तो अगर आपसे पूछा जाए कि गोगा जी का रसावला की विषय वस्तु क्या है या गोगा जी का रसावला किसने लिखा, तो कवि मेह ने, जिसमें गोगा जी की वीरता का वर्णन किया गया है। इनका मुख्य तीर्थ स्थल गोगा मेड़ी है जो इंद्रमानगढ़ किले के अंतर्गत आता है। गोगा मेड़ी की जो बनावट है वो मकबरा नुमा है और इनका जो मुख्य प्रवेश द्वार है गोगा मेड़ी का, उस पर बिस्मिल्लाह लिखा गया है। इन दोनों से संबंधित प्रश्न पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं कि मुख्य प्रवेश द्वार पर क्या लिखा गया है और इनकी जो बनावट है गोगा मेड़ी की वो कैसी है। तो इसे आप ध्यान से देखते हुए चलिए। शीर्ष मेड़ी ददरेवा चूरू, जहां इनका शीर्ष गिरा, और गोगा मेड़ी नोहर हनुमानगढ़ में जहां इनका धड़ गिरा, वहीं पर इनकी समाधि बनी हुई है गोगा मेड़ी में ही। गोगा जी की पूजा सर्पों के देवता के रूप में की जाती है और इनकी पूजा खेजड़ी वृक्ष के नीचे की जाती है। देखिए बिल्कुल सिंपल सा है, लेकिन इससे संबंधित प्रश्न आया हुआ है कि खेजड़ी वृक्ष के नीचे किन लोक देवता की पूजा की जाती है, तो इन्हें भी ध्यान रखें। इससे संबंधित एक कहावत है, ये गांव-गांव खेजड़ी ने गांव-गांव गोगा जी। इससे संबंधित ग्राम सेवक के एग्जाम्स में पूछा गया था। ये कहावत जो पूछी गई थी वो ग्राम सेवक के एग्जाम्स में पूछी गई थी। गांव-गांव खेजड़ी ने गांव-गांव डैश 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 लिखा हुआ था, यानी कौन से लोक देवता के बारे में ये कहावत है। इन्हें हिंदू और मुस्लिम दोनों पूछते हैं। हिंदू इन्हें सांप का अवतार और मुस्लिम गोगा पीर कहकर पूछते हैं।
किसान हल जोतने से पहले गोगा जी के नाम की राखी बांधते हैं, हल और हाली दोनों को। अब हम गोगा जी के जन्म से संबंधित जो एक Trick से देखेंगे कि इनका जन्म कहाँ हुआ। वैसे तो आप सभी को याद होगा, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है बहुत ही सरल तरीके से आपको समझाने की। देखिए जो Trick है वो है गोगा दर्द से चूर होके गज से युद्ध करें। स्थान जरूर याद होगा, लेकिन कई बार हमें ये याद नहीं होता कि कौन से लोक देवता ने किससे युद्ध किया, तो वो भी इसमें आ गया है इस Trick में। गोगा दर्द से चूर होके गज से युद्ध करे, तो गो से गोगा से गोगा जी हो गए। दर्द ददरेवा, दो अक्षर ददरेवा में दद से ददरेवा, चूर से चूरू, गज से युद्ध यानी मोहम्मद गजनवी से इन्होंने युद्ध किया। अगले जो हमारे लोक देवता हैं वो हैं बाबा रामदेव। रामदेव जी हैं। रामदेव जी तंवर वंशीय राजपूत थे। इन्हें पीरों के पीर, रूणीचारा धणी, रामसा पीर, इनके बारे में कौन नहीं जानता, सब जानते हैं क्योंकि सभी इन्हें बहुत मानते हैं। इनके बारे में सभी लोगों की बहुत आस्था है। ऐसा कहा जाता है कि सातों कौमें इनके यहाँ सर झुकाती है। इनका जन्म उंडू काश्मीर शिव तहसील बाड़मेर, यानी बाड़मेर जिले की शिव तहसील के अंतर्गत एक उंडू काश्मीर ग्राम आता है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ। इनके पिता अजमाल जी, माता मीणा दे और जो इनकी पत्नी थी उनका नाम था नेतल दे। रामदेव जी ने मेघवाल जाति की डालीबाई को अपनी धर्म की बहन बनाया और इन्हीं मेघवाल जाति के जो भक्त होते हैं उन्हें रीखिया कहा जाता है। प्रश्न आया हुआ था कि रीखिया किसे कहा जाता है रामदेव जी के भक्तों को। तो रामदेव जी के जो भक्त होते हैं वो मेघवाल जाति के होते हैं और इन्हें ही रीखिया कहा जाता है। ध्वजा इनकी नेजा कहलाती है। इनका प्रमुख मंदिर रामदेवरा जैसलमेर में आता है, आप सभी को पता है ये तो। इनके अन्य मंदिर इनसे संबंधित थोड़े से याद नहीं रहता है, तो देखिए इनके जो अन्य मंदिर है मसूरिया पहाड़ी जोधपुर में, बिराटिया अजमेर, सुरताखेड़ा चित्तौड़गढ़ और छोटा रामदेवरा गुजरात। एक बार फिर से इनके मंदिरों को देखिए, रामदेवरा के अलावा मसूरिया पहाड़ी जोधपुर में, बिराटिया अजमेर, सुरताखेड़ा चित्तौड़गढ़, छोटा रामदेवरा गुजरात। बाबा रामदेव का जो मेला है वो भरता है भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक। इनका जो जन्म हुआ था भाद्रपद शुक्ला द्वितीया को हुआ था, यानी दोज के दिन, और एकादशी जिसे हम ग्यारस कहते हैं उस दिन इन्होंने समाधि ली थी। तो भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से इनका मेला शुरू होता है और एकादशी तक चलता है। इनके मेले की जो विशेषता है वो है सांप्रदायिक सद्भाव, यानी सांप्रदायिक सौहार्द का प्रतीक है इनका मेला। और एक और विशेषता जो है इनकी वो है तेरह ताली नृत्य, जो कामड़िया पंथ के द्वारा किया जाता है। और जो ये कामड़िया पंथ है इसकी स्थापना भी बाबा रामदेव जी ने की थी। रात्रि जागरण को जम्मा कहते हैं।
ऐसे लोक देवता जो कवि भी थे, तो राजस्थान के ऐसे लोक देवता जो कवि भी थे वो कौन है? तो वो हैं बाबा रामदेव। इनके द्वारा रचित हैं चौबीस वाणियाँ, प्रसिद्ध है, इनके द्वारा रचित थी। सातल में जो पोखरण में आता है वहाँ पर एक तांत्रिक था भैरव, उसका इन्होंने वध किया और पोखरण कस्बे को पुनः बसाया। रुणेचा में राम सरोवर का निर्माण किया। रुणेचा जिसे हम रामदेवरा के नाम से जानते हैं, वहाँ पर राम सरोवर का निर्माण करवाया और राम सरोवर के किनारे ही बाबा ने भाद्रपद शुक्ल एकादशी को जीवित समाधि भी ली। तो ऐसे लोक देवता जिन्होंने जीवित समाधि ली तो वो कौन थे? बाबा रामदेव। बाबा ने छुआछूत व जाति पाति का विरोध करते हुए हिंदू मुस्लिम समन्वय का प्रयास किया। जैसा कि हम पहले ही देख चुके थे, इनके मेले का जो विशेषता है मेले की, वो सांप्रदायिक सौहार्द ही है। अब हम इनके जन्म से संबंधित एक Trick से याद करेंगे कि इनका जन्म कहाँ हुआ, क्योंकि इनका जन्म जो है बाड़मेर तो सबको याद है, लेकिन जो ग्राम पूछा जाता है उंडू कश्मीर, वो था, वहाँ पर हम थोड़ा सा भूल जाते हैं। तो इस Trick से आप हमेशा के लिए याद रखेंगे। तो हमारी जो Trick है वो है राम उड़े शिव के बाड़े में। देखिए Trick हमें सिर्फ हेल्प करती है याद रखने के लिए, इसे आप अन्यथा ना लें, ये सिर्फ Trick है जो हमें याद करवाती है, हम सरलता से इन चीज़ों को याद कर सकें। तो राम उड़े शिव के बाड़े में, तो राम से रामदेव जी बनेंगे, उड़े से उंडू कश्मीर, शिव तहसील, अगर तहसील के बारे में भी पूछा जाए तो शिव तहसील, और बाड़े से बाड़मेर। मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, लेकिन आप रजिस्टर में इन्हें पूरे फुल फॉर्म में लिखें, जैसे राम से रामदेव बनेंगे, उड़े से उंडू कश्मीर बनेगा, शिव से शिव तहसील बनेगी और बाड़े से बाड़मेर बनेगा। अगले जो हमारे लोक देवता हैं वो हैं देवनारायण जी। देवनारायण जी बगड़ावत कुल के नागवंशीय गुर्जर थे। इनका जन्म बारह सौ तियालीस ईस्वी और इनका जो बचपन का नाम था वो था उदय सिंह। पिता सवाई भोज और माता सेंधु या सेंड। इनकी पत्नी पीपल दे। इनके पुत्र का नाम बीला और पुत्री का नाम बीली। बीला जो थे, इनके जो पुत्र थे बीला, वो इनके पहले पुजारी बने। इनके जो प्रमुख अनुयायी होते हैं वो गुर्जर समाज के होते हैं और गुर्जर समाज इन्हें विष्णु का अवतार मानते हैं। देखिए बाबा जो रामदेव हैं उन्हें भी कई जगह विष्णु का अवतार माना गया है तो कई जगह कृष्ण का अवतार माना गया है। इन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है और इनका जो प्रमुख स्थल है आसिंद भीलवाड़ा में है। मेला इनका भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को भरता है। जितने भी ज़्यादातर जो मेले हैं वो भादवे के महीने में आते हैं, चाहे गणेश चतुर्थी हो, चाहे कृष्ण जन्माष्टमी हो, चाहे तेजा जी का हो, चाहे रामदेव जी का हो या गोगा जी का हो। तो जो देवनारायण जी है उनका मेला भरता है भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को।
अन्य स्थल देवमाली अजमेर। यहाँ जो देवमाली है, यहाँ देवनारायण व सवाई भोज जो इनके पिता हैं उनका मंदिर है और इस देवमाली को बगड़ावतों का गांव कहा जाता है। दूसरा मंदिर देवधाम जोधपुरिया टोंक। जोधपुरिया के चक्कर में कहीं आप जोधपुर याद ना रख लें, ये टोंक में आता है, निवाई के पास है टोंक में। यहाँ देवनारायण मंदिर में बगड़ावतों की शौर्य गाथाओं के चित्र बने हुए हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बगड़ावतों का गांव कहा जाता है किसे, तो वो तो आएगा देवमाली जो अजमेर के अंतर्गत आता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि देवनारायण मंदिर में बगड़ावतों की शौर्य गाथाएं या बगड़ावतों की शौर्य गाथाओं के चित्र बने हुए हैं, कहाँ पर बने हुए हैं, तो देवधाम जोधपुरिया टोंक। देवनारायण जी औषधि शास्त्र के ज्ञाता भी थे और इन्हें गोरक्षक लोक देवता के रूप में भी स्मरण किया जाता है। इनकी जो फड़ है 335 गीत है इस फड़ में, जिनका 1200 पृष्ठों में संकलन किया है, संग्रह किया गया है। 335 गीत है, 1200 पृष्ठों में संकलन किया गया है। और जो इनके गुजर भोपे हैं वह जंतर वाद्य यंत्र के साथ इनका जो प्रसिद्धि है उसे गाते हैं। इनकी जो फड़ है वो बांचते हैं जंतर वाद्य यंत्र के साथ। अब हम देखते हैं कि ये जो इनकी जो फड़ है वो सर्वाधिक लोकप्रिय व सबसे बड़ी फड़ है और बाबा जो देवनारायण जी हैं उनकी फड़ पर डाक टिकट भी जारी किया गया है। तो ऐसे लोक देवता जिनकी फड़ पर डाक टिकट जारी किया गया है वो हैं देवनारायण जी। देखिए, हमने जब पाबू जी पढ़े थे तो उनके जो फड़ बाँची जाती थी वहाँ पर बजाया जाता था रावण हत्ता और यहाँ पर बजाया जाता है जंतर। तो इस Trick से आप इन्हें आसानी से याद रख सकते हैं। तो ये Trick है हमारी, देव आसी फड़ पे जंतर बजाबा। जैसे हम बोलते हैं हमारी भाषाओं में, ग्रामीण भाषाओं में कि काई बजाबा, तो ऐसे बोलते हैं। तो देव आसी फड़ पे जंतर बजाबा, तो देव से देवनारायण, आसी से इनका जो प्रमुख स्थल है आसिंद भीलवाड़ा, और फड़ पे जो इनके भोपे हैं वो बजाते हैं जंतर। तो इससे आपको याद रहेगा देव आसी फड़ पे जंतर बजावा। तो जंतर तो बजता है देवनारायण जी के और रावण हत्ता बजता है पाबू जी के। अगले जो हमारे लोक देवता हैं वो है हडबूजी। हडबूजी भूडोल नागौर के राजा मेहाजी सांखला के पुत्र थे और बाबा रामदेव के मौसेरे भाई। जो हमारे लोक देवता हैं रामदेव जी, उनके मौसेरे भाई। इनके जो गुरु थे वो थे बालीनाथ। इन्होंने बालीनाथ जी से दीक्षा ली और इनके जो पुजारी होते हैं वो होते हैं सांखला राजपूत। इससे भी संबंधित प्रश्न पूछा गया है, सांखला राजपूत किस लोक देवता के पुजारी होते हैं, तो हडबूजी के।
मारवाड़ के राव जोधा के समकालीन माने जाते हैं ये, और जोधा द्वारा ही हडबूजी को बेंगटी गांव जो फलोदी में आता है जोधपुर, उन्हें दिया गया था हडबूजी को बेंगटी गांव जोधा के द्वारा। और बेंगटी में ही हडबूजी का मंदिर है, मुख्य स्थल कह सकते हैं वो कहाँ पर है, बेंगटी में ही। और इस मंदिर में ही हडबूजी की गाड़ी रखी गई है। ये ये जो गाड़ी रखी गई है, इसी गाड़ी से वह जो अपंग गायें होती थी, विकलांग गायें, उनके लिए चारा भर कर लाते थे। और जब भी किसी व्यक्ति की मनौती पूर्ण होती है तो वह इस गाड़ी की पूजा करते हैं, मनौती मांगते हैं और मनौती पूर्ण होने पर इनकी गाड़ी की पूजा की जाती है। यह चमत्कारी महापुरुष वचन सिद्ध और शकुन शास्त्र के ज्ञाता कहलाते हैं। इन्हें शकुन शास्त्र का ज्ञाता भी कहा जाता है। किसे? हडबूजी को। अब इनके बारे में हम हडबूजी के बारे में एक Trick से इन सारी चीज़ों को देखते हैं कि इनका मंदिर कहाँ है और इनका जन्म कहाँ हुआ। तो देखिए, हड़बू, हड़बू में पहले मैं इस पूरी Trick को पढ़ देती हूँ। हड़बू के मंदिर में फलों का बेग, हड़बू के मंदिर में फलों का बेग। हड़बू, हड़ से हडबूजी तो पूरा नाम हो ही रहा है, और यहाँ पर जो भू लगा हुआ है इससे आप याद रखें भूडोल नागौर। तो इनका जो जन्म हुआ वो भूडोल नागौर में हुआ। इनका जो मंदिर है, हड़बू के मंदिर में फलों का बेग, तो फलोदी की बेंगटी में इनका मंदिर है, यानी बेंगटी गांव जो फलोदी में आता है वहाँ इनका मंदिर है। तो हड़बू के मंदिर में फलों का बेग, तो इससे आपको ये पूरी की पूरी याद हो जाएगी कि हडबूजी का जन्म कहाँ हुआ, इनका मंदिर कहाँ है। अगले जो हमारे लोक देवता हैं वो हैं मल्लीनाथ जी। पिछली बार मैंने दो लोक देवता डाले थे तो काफ़ी ने कहा था कि मैडम दो ही डाले हैं आपने, ज़्यादा डालें, तो अब की बार मैंने ज़्यादा लेने की कोशिश की है। तो मल्लीनाथ जी, इनका जन्म तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में। इनके जो पिता हैं वो हैं राव सलखा, माता इनकी जानी दे और पत्नी रूपा दे। तो इनकी पत्नी का नाम था रूपा दे, और रूपा दे की प्रेरणा से ही इन्होंने गुरु उगमसी भाटी से योग साधना की दीक्षा ली। साधना से इनको सिद्ध पुरुष के रूप में ख्याति मिली। तो इन्होंने जो योग साधना की दीक्षा ली वो किससे ली? इनके जो गुरु थे उगमसी भाटी, और किसकी प्रेरणा से ली? इनकी पत्नी रूपा दे की प्रेरणा से। नैणसी के अनुसार मल्लीनाथ जी भविष्य को जानने वाले थे और वह उन्हें देवताओं का चमत्कार भी प्राप्त हुआ। ऐसा नैणसी कहते हैं कि इसीलिए इन्हें भविष्य दृष्टा कहा जाता है।
मल्लीनाथ जी को, और नैणसी ने कहा कि मल्लीनाथ जी जो हैं भविष्य को जानने वाले थे, उन्हें देवताओं का चमत्कार भी प्राप्त हुआ। मारवाड़ में इन्हें सिद्ध पुरुष माना जाता है। अपने चाचा कान्हड़दे के स्वर्गवास के बाद जालोर के खान की सहायता से तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी में ये महेवा के शासक बने। मल्लीनाथ जी म से मल्लीनाथ और म से महेवा के शासक। तो ऐसे लोक देवता जो महेवा के शासक थे वो कौन थे? मल्लीनाथ जी। तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में मालवा के सूबेदार निजामुद्दीन की सेना को इन्होंने हराया और ये कहावत मारवाड़ में प्रचलित है मल्लीनाथ जी के बारे में, तेरे लुंगा भाजिया माले सलखानी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये कहावत किसके बारे में है तो मल्लीनाथ जी के बारे में। तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी में मारवाड़ के सभी संतों को एकत्र कर व्रत हरिकीर्तन करवाया और इसी वर्ष मल्लीनाथ जी का स्वर्गवास हो गया। इनका जो मंदिर है वो है तिलवाड़ा बाड़मेर में। इनका जो मेला भरता है वो भरा जाता है चैत्र कृष्ण एकादशी को से लेकर के चैत्र शुक्ल एकादशी। देखिए, जब भी जो हमारे हिंदू पंचांग के अनुसार जो हमारा महीना शुरू होता है वो कृष्ण पक्ष से शुरू होता है और शुक्ल पक्ष पे समाप्त होता है पूर्णिमा पे। तो जो इनका मेला भरता है वो भरता है चैत्र कृष्ण एकादशी से लेकर के चैत्र शुक्ल एकादशी, यानी पूरे पंद्रह दिन का। और यहाँ पर विशाल पशु मेले का आयोजन किया जाता है, मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा बाड़मेर में। ये निर्गुण निराकार ईश्वर में विश्वास रखते थे और जो मालानी है उसका नाम भी इन्हीं के नाम पर पड़ा है। अब हम इनके जो इनका स्थान है उसको एक Trick से याद करते हैं मल्लीनाथ जी का। तो हमारा जो Trick है वो है मले तिल बाड़े में। तो मले तिल बाड़े में, तो मले से मल्लीनाथ, तिल से तिलवाड़ा, और ये कहाँ आएगा? बाड़मेर में। एक तलवाड़ा भी है जो बांसवाड़ा के अंतर्गत आता है, लेकिन ये है तिलवाड़ा, तिल बाड़े में, तो तिल से तिलवाड़ा। तो यहाँ हुए आपके ये लोक देवता। आशा करती हूँ कि ये Video आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो आप like ज़रूर कीजिए। अगर आप 2nd grade Hindi से तैयारी कर रहे हैं तो हिंदी के भी मैंने काफ़ी Video डाले हुए हैं इस चैन आपके चैनल पर, या आपका अपना चैनल है तो इस चैनल पर आपके काफ़ी Video हैं हिंदी के भी। रचनाकारों को भी मैंने बहुत सरल Trick से बताया हुआ है। अगर आप हिंदी सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हैं तो उन Video को देख सकते हैं। आशा करती हूँ कि इसकी तरह वो भी आपको पसंद आएंगे। धन्यवाद।